हाय गाइस इस साल मैं ऑलमोस्ट 20 बुक्स पढ़ चुका हूँ और इस वीडियो में मैं आपको उन 20 में से टॉप फाइव बुक्स बताऊँगा जिन्होंने मेरी थिंकिंग पे डीप इंपैक्ट किया। These books cover a variety of topic from psychology spirituality productivity and Osho मैंने OSHO की एक बुक पढ़ी जिसने मेरा माइंड ब्लो करके रख दिया। तो I share these books with you and I hope you will enjoy reading them as well book number one है the tipping point by Malcolm Gladwell Malcolm Gladwell एक बहुत वेल नोन इंटेलेक्चुअल है और इनकी बुक राइटिंग बहुत डिफरेंट होती है, बहुत यूनिक होती है। जिस तरीके से साइकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट्स लेते हैं और अलग अलग रियल लाइफ सिचुएशंस के थ्रू पैटर्न रिकॉग्नाइज करके आपको कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश करते हैं और वो चीज़ें आपका दिमाग के थिंकिंग को चेंज कर देती है। तो इस बुक में भी उन्होंने यही चीज़ करी है। इस बुक में ही ट्राइज टू एक्सप्लेन कि कैसे कोई चीज़ वायरल हो जाती है और उस वायरलिटी के पीछे क्या रीजंस होता है, क्या हम उन रीजंस को कंट्रोल करके किसी भी चीज़ को वायरल कर सकते हैं। तो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग बुक क्योंकि ये बुक आपको डीप ह्यूमन साइकोलॉजी में लेके जाती है, आपको दिखाती है कि कैसे ह्यूमन कॉपी कैट मशीन होते हैं। कैसे कि ज़्यादातर ह्यूमंस फॉलोअर्स होते हैं और जो कुछ लीडर्स होते हैं, वो ट्रेंड सेट करते हैं और वो लीडर्स क्यों लीड पे आते हैं? क्योंकि वो एक आइसोलेटेड लाइफ जी रहे होते हैं, वो बहुत वेल रेड लाइफ जी रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनके वे ऑफ़ थिंकिंग बहुत अलग होता है क्राउड से और क्राउड उनसे अट्रैक्ट होता है क्योंकि वो अलग ढंग से जी रहे होते हैं और क्राउड उनको कॉपी करने लगता है। तो ये एक प्रिंसिपल है जो मैलकम ग्लैडवेल ने एक्सप्लेन किया है और इसमें और भी बहुत प्रिंसिपल है स्टिकीनेस फैक्टर कि कोई चीज़ कितनी स्टिकी है, जो चीज़ लोग याद रख सके वन लाइनर जो लोग याद रखते हैं, जैसे नाइकी का जस्ट डू इट कोई चीज़ कितनी स्टिकी है, उस स्टिकीनेस की वजह से वो चीज़ कैसे वायरल होती है। तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि एट वन पॉइंट और अनदर हम सबको अपने आप को सेल करना होता है किसी ना किसी को। हमें अपने आइडियाज़ को सेल करना होता है अपनी कंपनीज़ में, हमें अपने प्रोडक्ट्स को सेल करना होता है अपने बिज़नेस में। मुझे इन यूट्यूब वीडियोस को सेल करना है आपको ताकि आप ये वीडियोस देख के इंस्पायर हो और रीड होने के लिए। तो very interesting book to go deep into human psychology and to learn how to sell things to people and how to make your ideas go viral how can you control those small small factors जिसके बाद वो टिपिंग पॉइंट आएगा और उसके बाद आपकी चीज़ें वायरल जानी शुरू हो जाएगी। तो इस बुक से जो प्रिंसिपल मैं अपनी लाइफ में अप्लाई करने वाला हूँ तो वो है द स्टिकीनेस फैक्टर तो मैं जाके और रिसर्च करूँगा इस बारे में कि किस तरह की वीडियोस चलती हैं, किस तरह की वीडियोस स्टिक करती हैं एंड उस वीडियोस में मैं अपना पॉइंट ऑफ़ व्यू एक प्रोडक्टिव वे में, एक you know meaningful वे में देकर उस स्टिकीनेस फैक्टर को कैसे यूज़ कर सकता हूँ अपनी वीडियोस के लिए। सिमिलरली आपको इसमें से कोई ऐसा पॉइंट पसंद आएगा जो आप अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में यूज़ कर सकते हो। Very easy to read book बहुत थिन बुक है एंड जो इसमें एग्जाम्पल्स है वो बहुत माइंड ब्लोइंग है। Really good book next book है द सरेंडर एक्सपेरिमेंट इस बुक के बारे में मैं पहले भी वीडियोस में बात कर चुका हूँ। This is one of my favourite books that I have read this year इस बुक ने मुझे सिखाया कि कैसे आप किसी भी एक्टिविटी में फ्लो स्टेट में जा सकते हो और उस फ्लो स्टेट को स्पिरिचुअल वे में कैसे देख सकते हो। कोई भी काम आप जो कर रहे हो, आपको इस वे में सोचना है कि वो काम आपके पास भगवान ने भेजा है और आप गॉड को प्लीज़ करने के लिए उस काम में अपना बेस्ट दो एंड उस काम में बेस्ट दो, ना कि रिजल्ट्स पाने के लिए, सिर्फ़ इसलिए बेस्ट दो क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी गॉड ने आपको दी है। तो मतलब कि गॉड रियलाइजेस कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी को बेयर करने के लिए आप केपेबल हो और आपको गॉड को प्रूव करना है येस मेरे को और बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज दो, मैं इनको भी फुलफिल करूँगा and I will make you proud तो ये एक बहुत अलग वे है प्रोडक्टिविटी को देखने का, ये बहुत अलग वे है फ्लो स्टेट में आने का, क्योंकि ज़्यादातर लोग फ्लो स्टेट में क्यों नहीं आ पाते, प्रोडक्टिव क्यों नहीं हो पाते, क्योंकि वो बहुत सेल्फिश वे में सोचते हैं। या तो उन्हें पैसे कमाने होते हैं या अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करना होता है। ये तरह की मोटिवेशन थोड़े टाइम में डाई डाउन हो जाती है। पर जो स्पिरिचुअल मोटिवेशन है, अगर आप इन्फिनाइट सोर्स ऑफ एनर्जी से कनेक्ट हो जाते हो, जो कि सारी spiritual books बात करती है इस बारे में, तो अगर आप उनसे कनेक्ट हो जाते हो और उनको अपनी लाइफ और एक्शंस डेडिकेट कर देते हो, जो सारे स्पिरिचुअल स्क्रिप्चर्स, रिलीजियस स्क्रिप्चर्स बोलते हैं, जीसस क्राइस्ट ने बाइबल में बोला है, कृष्ण जी ने गीता में बोला है, प्रॉफिट मोहम्मद ने कुरान में बोला है, अगर आप उस प्रिंसिपल को फॉलो करते हो तो आप अपनी लाइफ में कितने ज़्यादा हाईली प्रोडक्टिव हो सकते हो और उस प्रोडक्टिविटी की वजह से आप वर्ल्ड पे कितना बड़ा रिपल इफेक्ट ला सकते हो। आप एक एग्जाम्पल बन सकते हो, जैसे माइकल ए सिंगर एग्जाम्पल बन गए, उन्होंने बुक लिखी और इस बुक की वजह से अब रिपल इफेक्ट आ रहा है, जो कि लोग स्पिरिचुअलिटी को प्रोडक्टिविटी के लिए भी यूज़ करना शुरू कर रहे हैं, ना कि सिर्फ दुनिया से भागने के लिए कि you know मुझे स्पिरिचुअल बनना है, जंगलों में जाना है और मेडिटेट करना है। नहीं, स्पिरिचुअलिटी का मतलब वो नहीं है, काम पे फोकस करना, काम के थ्रू कॉन्ट्रीब्यूट करना और ह्यूमन सोसाइटी को बेटर बनाना एज अ होल। और ये चीज़ माइकल ए सिंगर ने करके दिखाई, स्पिरिचुअलिटी को अपनी लाइफ में प्रोडक्टिवली यूज़ किया उन्होंने, rather than to escape his problem, rather than to you know भूत प्रेतों की कहानी में डूब जाना, सोचना रामायण असली थी, महाभारत असली थी या नहीं, उन टॉपिक्स पर डिबेट करना। इसकी जगह उन्होंने उन स्टोरीज से लेसन्स लिए, उनको एब्जॉर्ब किया अपनी लाइफ में, rather than in foolish debates में पढ़कर कि वो चीज़ें सच थी, जीसस क्राइस्ट कभी थे भी या नहीं, उन डिबेट्स में पढ़कर जो लोग एस्केप के लिए यूज़ करते हैं, उन्होंने उन प्रिंसिपल्स को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट किया और उसकी वजह से वो अपनी लाइफ में चेंजेस ला पाए और अपने आसपास के लोगों की हेल्प कर पाए, बिजनेसेस खड़े कर पाए। Okay, very very interesting book, very important book. I guess ये बुक सबको पढ़नी चाहिए, one of the most important spiritual books. Next book है Effortless by Greg McKeown. And Greg McKeown की मैंने इससे पहले बुक पढ़ी थी Essentialism. It was such a mind blowing book. उस बुक ने मुझे सिखाया था कि एसेंशियल चीज़ें और नॉन एसेंशियल चीज़ों में आपको कैसे फ़र्क करना है और कैसे एसेंशियल चीज़ों पे फोकस करके आपको उन ट्वेंटी परसेंट चीज़ों पे फोकस करके अपनी लाइफ को आगे लेके जाना है, और वो ट्वेंटी परसेंट चीज़ें ही मैटर करती है, एट्टी परसेंट चीज़ें मैटर नहीं करती, वो सिर्फ आपकी मेंटल एनर्जी लेती है, आपकी फिजिकल एनर्जी लेती है। पर अगर आप सिर्फ ट्वेंटी परसेंट चीज़ों पे फोकस करोगे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो आपको एक्सपोनेंशियल रिजल्ट्स देगी। अब क्या हो जाता है कि जब हम उन ट्वेंटी परसेंट चीज़ों को डिस्कवर कर लेते हैं और उन ट्वेंटी परसेंट चीज़ों पे फोकस करते हैं तो हम लोग ओवरडू करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से हम बर्न आउट होना शुरू हो जाते हैं। और इस बुक में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है ग्रेग मैकॉन कि जब आपने वो ट्वेंटी परसेंट चीज़ें डिस्कवर कर ली एसेंशियलिज्म के थ्रू, बाकी सारी चीज़ों को नो बोल दिया, अब उन ट्वेंटी परसेंट चीज़ों को एफर्टलेसली कैसे करना है, अपने प्रोसेस को एफर्टलेस कैसे बनाना है। फॉर एग्जाम्पल इस बुक से जो मैंने प्रिंसिपल अप्लाई किया कि मेरे को वर्कआउट करना है डम्बल से, तो मैं पहले डम्बल से बहुत करता था क्योंकि जब मैं दिल्ली में था तो मेरे मोटिवेशन थे जॉन अब्राहम एंड जितने बॉडी बिल्डर एक्टर्स थे वो सारे मेरे मोटिवेशन थे। जब मैंने रीडिंग करनी शुरू करी तो मेरे आइडल्स चेंज हुए, मेरे आइडल्स बने आइंस्टाइन, मेरे आइडल्स बने इंटेलेक्चुअल लोग जो इतना एक्सरसाइज नहीं करते थे, अपनी बॉडी पे इतना ध्यान नहीं देते थे। तो वापस मुझे मोटिवेशन लानी थी डम्बल्स उठाने के लिए, क्योंकि अब पुराने आइडल्स को मैंने इतना नहीं देखता था, नए आइडल्स को देखता था तो अंदर से वो मोटिवेशन नहीं आती थी। तो इस बुक ने सिखाया कि कैसे मैं अपने उस डम्बल वाली एक्सरसाइज को भी एफर्टलेस बना सकता हूँ, उसके साथ कुछ इंजॉयबल ऐड करके। तो फॉर एग्जाम्पल जब मैं एक्सरसाइज कर रहा होता हूँ तो जॉर्डन पीटरसन की मैंने स्पीच चला ली, हाईली इंटेलेक्चुअल पर्सन, फिट भी रहते हैं, तो उसके थ्रू मेरे को इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन मिलता रहा एंड प्लस वो वर्कआउट की एक्सरसाइज भी मेरे लिए ईजी हो गई। I look forward to that workout because मुझे पता है कि जब मैं वो वर्कआउट करूंगा तो मैं जॉर्डन पीटरसन का लेक्चर सुनूंगा या इलॉन मस्क का स्पीच सुनूंगा या स्टीव जॉब्स की कमेंसमेंट स्पीच सुनूंगा and I love spending time with these people, these people are my virtual friends. तो उस चीज़ को मैंने इंजॉयबल बना लिया कि जो मैं डीमोटिवेट हो रहा था एक्सरसाइज करने के लिए, डम्बल्स वाली एक्सरसाइज करने के लिए, उस चीज़ को मैंने अपने लिए इंजॉयबल बना लिया। तो इसमें इसी तरीके बहुत सारे हैक्स हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं जो आप अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हो अपनी उन डिफिकल्ट चीज़ें पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको इंजॉयबल बनाने के लिए। And really really good book, really good book for productivity, a very comprehensive book, covers a lot of principles, rest से लेके स्लो प्रोडक्टिविटी, स्लो प्रोडक्टिविटी से लेके making your activity enjoyable. It goes into a lot of different topics, so give it a try, very very good book. अब बात करते हैं OSHO की बुक की, करेज बाय OSHO. आप में से काफी लोगों ने मुझे रिकमेंड किया टू ट्राई OSHO एंड मैंने भी उनके बारे में बहुत सुना था। जब मैंने उनकी नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री देखी थी तो I was a little put off. फिर मैंने क्वेश्चन करना शुरू किया वेस्टर्न मीडिया को and you know different perspective को कि जो नेटफ्लिक्स पे दिखा रहा है वो एक अलग पर्सपेक्टिव से दिखा रहा है, इतने सारे OSHO के फॉलोअर्स हैं, इतने लोग OSHO की फिलोसफी को पढ़ रहे हैं, कुछ तो होगा उनमें अभी भी। अगर वो पूरे नेगेटिव थे तो लोग अभी तक उन पर गिव अप कर चुके होते, वो नाम कब का खो चुका होता, तो कुछ तो होगा उनमें। तो इस वजह से मैंने OSHO की बुक उठाई, the courage, and what a brilliant book, oh my god. OSHO के वर्ड्स इतने लिबरेटिंग है। लाइक ये बुक मैंने इसलिए उठाई थी क्योंकि एज I said कि मैं इंडिया मूव हो रहा हूँ तो डर लग रहा है अंदर से, इतना बड़ा चेंज होगा लाइफ का, हाँ वापस इंडिया जाना, डेवलप्ड कंट्री से डेवलपिंग कंट्री जाना, तो उसके लिए करेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो इस बुक ने मुझे सिखाया कि कैसे जो लोग अनसर्टेनिटी में पैर रखते हैं, डर में पैर रखते हैं हर दिन, वो लोग जिंदा है। पर जो लोग हर दिन सर्टेनिटी में पैर रखते हैं, उन्हें पता है कि you know वही जॉब करनी है, वही सैलरी आनी है, वही बड़ा घर बड़ी गाड़ी की रेस में जाना है, वो लोग मर चुके हैं। हाँ, और OSHO कहता है कि हमारी लाइफ इतनी प्रेशियस है कि ज़्यादातर लोग जिंदा होने के एक्सपीरियंस को फील ही नहीं कर पाते, वो एक सर्टेन एज पर आकर ही मर जाते हैं। बेसिकली वो सर्टेनिटी वाली लाइफ को जीते रहते हैं, उनके जो ड्रीम्स होते हैं, उनके जो गोल्स होते हैं। मेरे को ये लगता है पर्सनली कि जब आपके पास जॉब आ जाती है तो जॉब का मतलब ये नहीं होता कि आपकी एजुकेशन और आपके ड्रीम्स वहां पे स्टॉप हो गए। जॉब का मतलब ये होता है कि अब फाइनली आपके पास खुद की फंडिंग आ गई to work on your dreams. तो अगर आपका बिजनेस स्टार्ट करने का आइडिया है तो जॉब के साथ साथ शाम को बिजनेस पे काम करो। अगर आपका मॉडलिंग का आइडिया है तो जॉब के साथ साथ वीकेंड पे मॉडलिंग गिग्स ढूंढो। आपके पास जॉब एक यूनिवर्सिटी है जो आपको पीपल स्किल सिखा रही है, डिसिप्लिन सिखा रही है, नॉलेज दे रही है और प्लस पैसे भी दे रही है। और उसके बाद जॉब से बचे हुए टाइम पे आप उन चीजों को यूज कर सकते हो अपने पैशन को फ्यूल करने के लिए, अपने ड्रीम्स को फ्यूल करने के लिए, उस अनसर्टेनिटी में स्टेप रखने के लिए जो आपके पेरेंट्स ने मना किया। आपके पेरेंट्स ने आपको क्रिकेटर बनने से मना किया होगा, एक्टर बनने से मना किया होगा, वहां स्टेप रख सकते हो क्योंकि आप इंडिपेंडेंट हो चुके हो। और यही चीज करेज बुक में भी OSHO एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कैसे उस अनसर्टेनिटी में पैर रखने से ही आप जिंदा हो, उस अनसर्टेनिटी में पैर रखने से ही आप लाइफ को जी रहे हो। उसके अलावा you are completely dead. And हम ज्यादातर लोग अनसर्टेनिटी में पैर क्यों नहीं रखते? क्योंकि हम बचपन से ही एक सेफ़ जोन ढूंढ रहे हैं। हम बचपन से ही ये ढूंढ रहे हैं कि कहाँ पर हम सेफ़ रह सकते हैं और ये चीज़ हमारे माइंड में फ़ीड करी गई है थ्रू सोसाइटी कि you know वहाँ मत जाना, वहाँ पे खतरा है, वो ये मत करना, गिर जाओगे, लग जाएगी। क्योंकि पेरेंट्स बहुत पॉजिटिव हो जाते हैं कि हमारे बच्चे को कुछ ना हो जाए, हमारे बच्चे को कहीं लग ना जाए। तो उस बच्चे को वो सिर्फ़ सेफ़ वे में सोचना सिखाते हैं और उस सेफ़ वे में सोचने की वजह से बच्चा कभी भी अपनी लाइफ को खुल के नहीं जी पाता, खुल के एक्सप्लोर नहीं कर पाता। इसमें एक और बहुत डीप चीज़ बोली OSHO ने, उन्होंने बोला है कि फियर का ऑपोजिट करेज नहीं है, फियर का ऑपोजिट लव है। अगर आप किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा प्यार करते हो तो आपको वो चीज़ करने में अपने आप करेज आनी शुरू हो जाती है। आपको उस चीज़ से कंप्लीटली प्यार करना है। यही चीज़ कबीरदास ने भी अपने दोहे में बोली थी कि कोटि पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो अगर आप उस चीज़ से प्यार करते हो कंप्लीटली उस चीज़ के लिए you know you fall for that thing. For example मैं यूट्यूबिंग से प्यार करता हूँ, आप जो मैं बुक से सीख रहा हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करने से प्यार करता हूँ, तो मेरे अंदर आपने आप करेज आ जाती है to sit in front of the camera and to talk to you guys. Similarly आप जिस चीज़ से प्यार करते हो उस चीज़ से और प्यार करो, और वो कैसे कर सकते हो, आप बायोग्राफीज रीड करो। अगर एक्टिंग से प्यार करते हो तो एक्टर्स की बायोग्राफी उठाओ, क्रिकेट से प्यार करते हो तो क्रिकेटर की बायोग्राफीज उठाओ। जब आप उन लोग की बायोग्राफीज पढ़ोगे, उन लोग के फेलियर समझोगे, पर उन लोग की अचीवमेंट्स देखोगे, तो आपके अंदर उस फ़ील्ड के लिए और ज्यादा प्यार डेवलप होगा और वो प्यार आपके अंदर करेज लेकर आएगा। तो very very good book and a very important book. इस बुक को मैं बहुत ज्यादा पढ़ने वाला हूँ, पर इस बुक में कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स भी है जिनके लिए आपको अपना माइंड ओपन रखना है, क्योंकि ये बुक थोड़े से डेंजरस पाथ पे भी चली जाती है। फॉर एग्जाम्पल OSHO एक जगह पे बात करते हैं अपने सारे मॉरल प्रिंसिपल्स को गिव अप करने के लिए, अपने आप को पूरा बेयर नेकेड करने के लिए कि सारे मॉरल प्रिंसिपल्स गिव अप कर दिए। वो चीज़ मेरे को थोड़ी डेंजरस लगती है, क्योंकि ये जो मॉरल प्रिंसिपल्स बने हैं वो सोसाइटी को स्टेबल रखने के लिए बने हैं। अगर हमने मॉरल प्रिंसिपल्स गिव अप करने शुरू कर दिए तो हमें कभी भी स्टेबल फैमिली नहीं बना पाएंगे, क्योंकि by nature humans are polygamous. अगर हमें हम पॉलीगैमस रहे, इधर उधर अफेयर्स चलते रहे, तो हम कभी भी फैमिली स्टेबल नहीं बना पाएंगे। और मोनोगैमी आती है मॉरल प्रिंसिपल्स के थ्रू एक दूसरे को कंट्रोल में, चेक में रखने के लिए। ऐसी बहुत सारी चीजें होती है जिंदगी में जिनके लिए थोड़े बहुत मॉरल प्रिंसिपल्स बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल वर्क पे ऑनेस्ट रहना, वहां पर अपने सेल्फिशनेस के लिए झूठ नहीं बोलना, तो वो भी एक मॉरल प्रिंसिपल है। तो इस बुक को थोड़ा ओपन माइंड से पढ़ना। इस बुक में बहुत सारी अच्छी बातें हैं, पर कुछ बातें ऐसी है जो आपको शायद थोड़ा डेंजरस पाथ पे ले जा सकती है, तो उसके लिए थोड़ा ओपन माइंड से पढ़ना and question everything. Very very good book, very interesting book, I will read it this again. Final book है bounce by Matthew Syed. Again ये एक साइकोलॉजिकल बुक है जिसमें मैथ्यू सईद हाई अचीवर्स की साइकोलॉजी में जाते हैं कि वो लोग हाई अचीवर्स बनते कैसे हैं। एंड इसमें बहुत इंटरेस्टिंग वे में दिखाया गया है कि जो हाई अचीवर्स बनते हैं वो इसलिए नहीं बनते कि बचपन से वो टैलेंट लेकर पैदा हुए होते हैं, वो इसलिए बनते हैं कि बचपन में वो कोई ऐसी चीज़ पकड़ लेते हैं जिसपे वो टेन थाउजेंड आवर्स बहुत जल्दी खत्म कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल टाइगर वुड्स, जो कि एट वन पॉइंट वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट गोल्फ प्लेयर था, अभी भी उसको अगर ग्रेटेस्ट गोल्फ प्लेयर की लिस्ट बनेगी तो वो नंबर वन पे आएगा। आप उसका बचपन उठा के देख लोगे तो उसके पापा गोल्फ खेलते थे और उसे बचपन से अपने पास बिठाते थे। वो गोल्फ देख देख के बड़ा हुआ, चार साल का था तो उसने गोल्फ क्लब उठा लिया और गोल्फ खेलना शुरू कर दिया।
So by the age of 14 he had accumulated his 10,000 hours और वो 10,000 आवर्स में वो 14 इयर्स की एज में इतना एक्सपर्ट बन गया था कि सब उसको बहुत ज़्यादा you know magical समझ रहे थे कि you know ये तो टैलेंट के साथ पैदा हुआ है। हाँ इसमें कुछ स्पेशल है, इसमें कुछ ऐसा है कि जो बाकी लोगों में नहीं है। उसमें और कुछ नहीं था कि उसने बस टेन थाउज़ेंड आवर्स बहुत जल्दी एक्यूमुलेट कर लिए थे। सेम चीज़ विराट कोहली विराट कोहली की आप स्टोरी सुनोगे तो उसके पापा उसे बचपन से when he was a baby उसे सचिन की बैटिंग दिखाते थे। और जो चीज़ एज बेबीज आप देख रहे होते हो बचपन से, बहुत गहराई से टीवी पे देख रहे होते हो, वो आपकी ब्रेन पे बहुत डीप इंप्रेशन छोड़ता है। तो जब वो सचिन की बैटिंग देख रहा था बचपन से, जब पहली बार उसके हाथ में बैट आया तो उसके मोशंस भी वैसे आने लग गए जो उसने बैटिंग देख देख के एब्जॉर्ब किए थे। एंड यही चीज़ हमारे इंडियन पेरेंट्स बहुत गलत करते हैं कि जो न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं, उनको उल्टे सीधे गाने दिखाते हैं, उल्टे सीधे गानों पे डांस कराते हैं, इस पे नाच के दिखा, उस पे नाच के दिखा। उन्हें ये रियलाइज़ नहीं होता कि ये सारी चीज़ें हमारे बच्चे के दिमाग पे इतना डीप इंपैक्ट डाल रही है, जो कि उसको पूरा लाइफ टाइम लग जाएगा उस डीप इंपैक्ट को हटाने के लिए। तो सेम चीज़ इस बुक में बताया गया कि हमारा माइंड कितना इंप्रेशनेबल है और कैसे अपने माइंड के इंप्रेशन को कंट्रोल करे और जिस काम में हमें अच्छा बनना है, जिस काम में हमें you know best बनना है, उस काम में हम टेन थाउज़ेंड आवर्स एक्यूमुलेट करें जल्दी से जल्दी तो उस काम में हम एक्सपर्ट बन जाएँगे और उस फ़ील्ड में हम टॉप फाइव परसेंट में आ जाएँगे और उससे थोड़ी और मेहनत करी तो टॉप वन परसेंट में भी आ जाएँगे। It's all about accumulating ten thousand hours which is basically giving almost ten years of your life to a single field तो ये बुक आपका कंप्लीटली मिथ ब्रेक कर देगी कि कुछ लोग स्मार्ट पैदा होते हैं, कुछ लोग ऐसे पैदा होते हैं जो ज़्यादा याद रख सकते हैं। जैसे इस बुक में एक और एग्ज़ाम्पल दिया है कि कैसे जो बच्चे लंबे लंबे वर्ड्स याद रख पाते हैं, जो कॉम्पिटिशन भी होता है अमेरिका में उस चीज़ का आई फॉरगॉट द नेम तो उसके पीछे भी क्या स्ट्रैटेजी होती है और कैसे आप भी उस चीज़ में एक्सपर्ट बन सकते हो। ऐसा नहीं होता कि कोई बच्चा बचपन से ही बहुत शार्प मेमोरी लेकर पैदा हुआ है, नहीं। उसने बस अपनी मेमोरी में चीज़ें याद करने की प्रैक्टिस बहुत बार करी, उसके टेन थाउज़ेंड आवर्स एक्यूमुलेट हो गए तो उसकी मेमोराइजिंग पावर बहुत शार्प हो गई। So those were some very very interesting books that I have read so far and मैं OSHO की बुक में और डीप जाऊँगा एक इंडिविजुअल वीडियो में। Let me know आपको और किस किस टॉपिक पे वीडियोस देखनी है। Let me know in the comments I hope you enjoyed this video I hope you will enjoy reading these books I will see you in my next video till then happy reading.